गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार आपका फिर से डी और f Block elements के अगले वीडियो लेक्चर में। और आज देखेंगे पोटेशियम dichromate यानी K2Cr2O7। और K2Cr2O7 एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। देखो पोटेशियम dichromate फॉर्मूला होता है K2Cr2O7, इसके बारे में। और एक रिएजेंट अपन आज देखेंगे वो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो है KmnO4 potassium permanganate. इन दो की बात करेंगे तो पोटेशियम dichromate चर्म उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण रसायन है। इसका कई एजो यौगिकों को बनाने में ऑक्सीकारक के रूप में उपयोग किया जाता है। dichromate को सामान्यतः Chromate से बनाया जाता है और Chromate जो है वो क्रोमाइट अयस्क को जब वायु की उपस्थिति में, क्रोमाइट अयस्क कौन है, F E C R two O four, यह है क्रोमाइट अयस्क को जब वायु की उपस्थिति में सोडियम या पोटेशियम कार्बोनेट के साथ संगलित किया जाता है तो Chromate आयन प्राप्त होता है। और क्रोमाइट का सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया अपन ये देख रहे हैं नीचे क्या है, F E C R two O four plus sodium carbonate plus वायु की उपस्थिति में ऑक्सीडेशन क्या बनता है, sodium chromate plus F E two O three plus C O two. ये कोई महत्वपूर्ण रिएक्शन इतनी नहीं है, बस अपने को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। क्लियर। चलिए फिर देखो सोडियम Chromate के पीले विलयन को छान करके सल्फ्यूरिक अम्ल द्वारा अम्लीय बना दिया जाता है। जो सोडियम Chromate का ये पीला विलयन प्राप्त होता है इसको छान करके और सल्फ्यूरिक अम्ल मिला देते हैं। देखो इसमें सोडियम Chromate प्लस एसिड, और एसिड मिलाते ही ये सोडियम dichromate और सोडियम आयन और जल देता है। N A two C R two O seven two H two O में क्रिस्टलीकृत कर लिया जाता है नारंगी रंग का, नारंगी सोडियम dichromate में। क्लियर। अब सोडियम dichromate की विलेयता पोटेशियम dichromate से ज़्यादा होती है, इसलिए पोटेशियम dichromate के विलयन में, सॉरी सोडियम dichromate के विलयन में, ये रहा सोडियम dichromate, इसकी विलेयता ज़्यादा होती है और पोटेशियम dichromate की विलेयता कम होती है, इसलिए सोडियम dichromate के विलयन में के सी एल मिला देते हैं तो K2Cr2O7 यानी पोटेशियम dichromate और एन ए सी एल प्राप्त हो जाता है। क्लियर। अब पोटेशियम dichromate नारंगी रंग के क्रिस्टल के रूप में क्रिस्टलीकृत हो जाते हैं। जलीय विलयन में Chromate और dichromate का अंतर रूपांतरण होता है जो विलयन की पीएच पर निर्भर करता है, यानी एक दूसरे में बदलते रहते हैं और ये पीएच पर निर्भर करता है। Chromate और dichromate में क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या दोनों में समान है। क्लियर। अब देखो Chromate तो है C R O four minus two, ये तो है Chromate, dichromate है C R two O seven minus two, यह है dichromate, दो क्रोमियम और एक क्रोमियम, ये इसको कहते हैं Chromate आयन और इसको कहते हैं dichromate ion.
अब इसके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट क्रोमियम की प्लस सिक्स है और इसमें भी प्लस सिक्स, दोनों में समान है। ये एक्स मानकर अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर। अब देखो Chromate ion acidic medium होगा तो dichromate में कन्वर्ट हो जाएगा और dichromate क्षारीय Basic medium होगा तो Chromate में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी C R O four minus two और एसिड मिला दिया तो C R two O seven minus two plus H two O में कन्वर्ट हो जाता है। और यदि मीडियम माध्यम क्षारीय है तो यह C R two O seven minus two क्षारीय माध्यम में किस में रहेगा, इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यानी एक दूसरे में अंतर रूपांतरित होने की क्षमता इनमें पाई जाती है। क्लियर। ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है थोड़ी सी, ये अपने को ध्यान में रखनी है। अब देखो Chromate और dichromate ion की स्ट्रक्चर्स जो हैं वो किस किस टाइप की होती है। तो Chromate आयन होता है C R O four minus two, C R O four minus two, तो क्रोमियम डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन, डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन पे माइनस और ये दूसरी ऑक्सीजन पर माइनस, ये तो होता है Chromate आयन, ये जो आप देख रहे हो। अब इसमें अनुनाद होता है, यानी ये नेगेटिव चार्ज यहाँ से यहाँ, ये नेगेटिव चार्ज यहाँ से यहाँ, तो ये यहाँ और ये यहाँ, यानी ये परिवर्तित होता रहता है। तो इस स्ट्रक्चर को अपन देखो इस तरीके से दिखा देते हैं। ये किसी पे भी माइनस नहीं, ऊपर ब्रैकेट के बाहर क्या कर दिया, माइनस टू चार्ज दर्शा दिया। ऐसे ही dichromate ion है, तो dichromate ion में देखो क्या है, क्रोमियम एक दो और ये तीन तो ऑक्सीजन, एक बीच में ऑक्सीजन, दो क्रोमियम परमाणु के, फिर इस पे तीन ऑक्सीजन, इस तरीके से। और ये बॉन्ड एंगल कितने का है, 126 डिग्री का होता है। इस पे भी ओवरऑल कितना माइनस चार्ज है, दो चार्ज है। अब इसको यदि अपन सिंगल तरीके से दर्शाएं तो देखो यूँ दर्शा सकते हैं, सी आर, इधर भी C R, double bond oxygen, double bond oxygen, एक ऑक्सीजन पर माइनस, फिर ये, ये बीच में, फिर double bond oxygen, double bond oxygen और एक माइनस। क्योंकि क्रोमियम मैक्सिमम प्लस सिक्स ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाता है, तो टोटल कितने बॉन्ड बना सकता है, टोटल छः बॉन्ड बना सकता है, दो चार पाँच और ये छः। इधर इसने भी छः बना रखे हैं, लेकिन इसमें फिर क्या होगा, अनुनाद होगा, ये नेगेटिव चार्ज जो है अनुनाद में जाएगा, अनुनाद में जाएगा तो बारी बारी से इन पर क्या आएगा, माइनस। तो ओवरऑल अपन इस रिएक्शन को जो है वो कैसे दर्शा सकते हैं, सॉरी इस स्ट्रक्चर को सब में सिंगल बॉन्ड दर्शाते हुए ऊपर क्या दर्शाते हैं, माइनस दो चार्ज दर्शा देते हैं। तो ये एक क्रोमियम पर तीन, दूसरे पर तीन और बीच में एक ऑक्सीजन जोड़ करके dichromate ion बना लेते हैं। क्लियर।
अब देखो Chromate आयन यानी C R O four minus two और dichromate ion की संरचनाएं हैं। Chromate आयन चतुष्फलकीय होता है, dichromate ion में दो चतुष्फलकों के शीर्ष आपस में साझा किए हुए रहते हैं, जिसमें C R O C R बंध कोण का मान 126 डिग्री होता है। ये इंपॉर्टेंट है कंपटीशन एग्जाम्स के लिए। दोनों ही चतुष्फलकीय आकृति के होते हैं। क्लियर। अब सोडियम और पोटेशियम डाइक्रोमेट प्रबल ऑक्सीकरण कर्मक कार्य कार्य करते हैं, यानी ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, सोडियम और पोटेशियम दोनों ही। सोडियम लवण की जल में विलेयता अधिक होती है, सोडियम साल्ट ज़्यादा विलेय होता है सोडियम डाइक्रोमेट, तथा एक कार्बनिक रसायन में ऑक्सीकरण कर्मक के रूप में अत्यधिक प्रयुक्त किया जाता है। पोटेशियम डाइक्रोमेट का उपयोग आयतनमितीय विश्लेषण में, यानी टाइट्रेशन में, जो ब्यूरेट और पिपेट है उसमें टाइट्रेशन में भी काम में आता है। प्राथमिक मानक के रूप में उपयोग में ये लिया जाता है। अम्लीय माध्यम में डाइक्रोमेट का ऑक्सीकरण अभिक्रिया जो है वो इस प्रकार की होती है। देखो C R two O seven किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी आर प्लस थ्री में। कौन से माध्यम में, अम्लीय माध्यम में। देखो कैसे, थोड़ा सा इसको स्पष्ट कर लेते हैं अपन। C R two O seven minus two किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी आर प्लस थ्री में। कौन से माध्यम में, अम्लीय माध्यम में। जल बनता है। दो क्रोमियम को संतुलित करने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दो। इधर सात ऑक्सीजन है तो इधर सात बनाने के लिए सात जल के अणु जोड़ देते हैं। अब H प्लस देखो फोर्टीन हो गए, फोर्टीन एच प्लस हो गए तो, और फिर आवेश को संतुलित करने के लिए इलेक्ट्रॉन जोड़ते हैं। ये इलेवेंथ क्लास में जो अपन ने दो मेथड सीखी है उनमें से एक मेथड है आयन इलेक्ट्रॉन विधि। तो अपने को ये रिएक्शन ध्यान में रखनी है। अम्लीय माध्यम में dichromate ion C R plus three में कन्वर्ट हो जाता है, यानी इसका रिडक्शन हो जाता है। किस किस की उपस्थिति में, चौदह एच प्लस आयनों की उपस्थिति में और छः इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति में। बनता क्या है, to C R plus three और सेवन एच टू। यदि इसका रिडक्शन होता है ये दूसरे का क्या करता है, ऑक्सीडेशन करता है। अब अपने को यदि वो मेथड याद है तो अपन किसी भी रिएक्शन को संतुलित कर सकते हैं, लेकिन अम्लीय माध्यम में ये रिएक्शन अपने को ध्यान में रखनी है। क्लियर। अब देखो अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट आयोडाइड का ऑक्सीकरण आयोडीन में कर देता है, ये आयोडाइड आयन रहे। यदि ये छः इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो आयोडाइड आयन कितने इलेक्ट्रॉन देगा, छः इलेक्ट्रॉन दे देगा। एच टू एस को सल्फर में, टिन प्लस टू को टिन प्लस फोर में और एफ ई प्लस टू को एफ ई प्लस थ्री में ऑक्सीकृत कर देता है। यदि मैं ओवरऑल रिएक्शन लिखूं तो इधर वाला पार्ट इधर जोड़ दो, उधर वाला पार्ट उधर जोड़ दो, तो ये देखो इसको और dicromate ion की रिएक्शन लिखोगे तो किस तरीके से लिखी जाएगी, C R two O seven minus two plus छः F E plus two plus fourteen H plus, ये छः इलेक्ट्रॉन से छः इलेक्ट्रॉन कट जाएंगे। रिएक्शन करके two C R plus three plus six F E plus three plus seven H two, ये रिएक्शन हो जाएगी। यानी आधी अभिक्रिया ये है, आधी अभिक्रिया ये है। ये ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रिया है और ये अपचयन अर्ध अभिक्रिया है। अब आप किसी की भी लिख सकते हो यदि अपने को ये ध्यान में है कि ये किस में कन्वर्ट होगा और ये ध्यान में है कि ये किस में बदलता है। क्लियर? रिएक्शनों को रटने की आवश्यकता नहीं। देखो संपूर्ण आयनिक अभिक्रिया को पोटेशियम dichromate की ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रिया अपचायकों की अपचयन अर्ध अभिक्रिया को जोड़कर प्राप्त किया जा सकता है। Dichromate fourteen H plus six F E plus two C R plus three six F E plus three और सेवन एच टू। तो अपने को ये किस में कन्वर्ट होगा, यानी ऑक्सीकृत होने वाला किस में बदलेगा और अपचयित होने वाला किस में बदलेगा, ये यदि ध्यान में है तो अपन इसको संतुलित आसानी से कर सकते हैं। क्लियर? देखो नेक्स्ट आ जाते हैं अपन पोटेशियम परमैंगनेट यानी KmnO4 पर। इसको कैसे बनाते हैं, तो पोटेशियम परमैंगनेट भी ऑक्सीकारक है, बैंगनी रंग का ठोस है। को प्राप्त करने के लिए एम एन ओ टू को क्षारीय धातु हाइड्रोक्साइड तथा के एन ओ थ्री जैसे ऑक्सीकारक के साथ संकलित किया जाता है। देखो एम एन ओ टू की के ओ एच के साथ ऑक्सीकरण क्या बनता है, पोटेशियम मैग्नेट बनता है प्लस जल। अब मैग्नेट आयन जो है अम्लीय माध्यम में परमैंगनेट आयन में कन्वर्ट हो जाता है, साथ में एम एन ओ टू और जल बनता है। क्लियर? ये रिएक्शन कोई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। एम एन ओ टू की क्षार के साथ ऑक्सीजन की उपस्थिति में रिएक्शन पोटेशियम मैग्नेट, और मैग्नेट जो है अम्लीय माध्यम में परमैंगनेट आयन एम एन ओ टू और जल देता है। इसके अलावा देखो औद्योगिक स्तर पर एम एन ओ टू के क्षारकीय ऑक्सीकरणीय संगलन के पश्चात विद्युत अपघटनीय ऑक्सीकरण द्वारा भी परमैंगनेट निर्मित होता है। देखो M N O two K O H के साथ संगलन या वायु या के एन ओ थ्री, ये तो ऊपर वाली रिएक्शन है। पहले तो मैग्नेट बनता है, Chromate और मैग्नेट माइनस टू चार्ज है तो कहलाता है मैग्नेट। वो था C R O four minus two, तो वो था Chromate, ये है मैग्नेट। और सिंगल माइनस वन चार्ज है तो परमैंगनेट। मैग्नेट आयन इसका विद्युत अपघटनीय ऑक्सीडेशन होता है तो परमैंगनेट में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर? अब देखो ये प्रयोगशाला मेथड है, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट है। प्रयोगशाला में मैंगनीज सेकंड आयन के लवण परऑक्सोडाइसल्फेट यानी S two O eight minus two द्वारा ऑक्सीकृत होकर के परमैंगनेट बनाते हैं। M N plus two S two O eight minus two eight H two O किस में बदल जाते हैं, M N O four minus plus S O four minus two plus सोलह एच प्लस। अब इसको संतुलित करने की मेथड वही है, बस अपने को इतना ध्यान होना चाहिए कि एम एन प्लस टू है वो किसमें कन्वर्ट होगा, M N O four minus में, तो इसको अलग से संतुलित कर लेंगे अपन। और S two O eight minus two यानी परऑक्सो डाइसल्फेट किस में कन्वर्ट होगा, सल्फेट में। माध्यम कैसा है, माध्यम अम्लीय है, तो अपन आसानी से दोनों को अलग अलग संतुलित कर सकते हैं। क्लियर। अब देखो मान लीजिए अपने को इसको इसके साथ संतुलित करना है, तो देखो इस तरीके से S two O eight minus two reaction करके बनाता है S O four minus two. तो इधर सल्फर है दो, इधर सल्फर है एक, तो सल्फर को संतुलित करने के लिए दो से मल्टीप्लाई कर दो। अब ऑक्सीजन देखो इधर आठ है, इधर आठ है, बराबर है, इधर माइनस टू चार्ज है, इधर भी माइनस टू चार्ज है, तो ये तो संतुलित हो गया। अब इसमें एक समस्या आ गई कि इसमें सल्फेट, हर एक पर्टिकुलर सल्फेट पे माइनस टू चार्ज है, इस पे ओवरऑल माइनस टू चार्ज है, तो आवेश को संतुलित करने के लिए इलेक्ट्रॉन जोड़ते हैं, तो उधर माइनस चार चार्ज है तो इधर दो इलेक्ट्रॉन जोड़ दो। क्लियर। अब देखो नेक्स्ट यदि अपन एम एन को M N O four minus के साथ संतुलित करते हैं तो इधर एम एन एम एन संतुलित है, ऑक्सीजन संतुलित करने के लिए चार जल के अणु जोड़ते हैं, ये चार जल के अणु जोड़ दिए, चार चार। हाइड्रोजन संतुलित करने के लिए आठ एच प्लस जोड़ते हैं, और आवेश को संतुलित करने के लिए क्या कर देंगे, इलेक्ट्रॉन जोड़ते हैं। तो इधर देखो मैं प्लस के एट माइनस का वन, ये प्लस के एट है, माइनस का वन है, प्लस के सेवन, इधर प्लस के टू है, तो इधर प्लस के सेवन है, इधर प्लस के टू है, तो मैं इधर पाँच इलेक्ट्रॉन जोड़ देता हूँ। तो अब देखो आठ प्लस के और छः माइनस के, दो प्लस के बच गए, इधर भी दो प्लस के। अब इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ तो दो गेन किए, ग्रहण किए, और यहाँ पाँच त्यागे, तो बराबर होना चाहिए ना हिसाब किताब। तो इसको तो दो से मल्टीप्लाई कर दो और इसको पाँच से मल्टीप्लाई कर दो, तो रिएक्शन अपने आप ही संतुलित हो जाएगी। ये इलेवेंथ क्लास का मैटर है, कर चुके हैं अपन। अब देखो पोटेशियम परमैंगनेट गहरे बैंगनी रंग के क्रिस्टल बनाता है जो के सी एल ओ फोर के साथ समसंरचनात्मकता दर्शाते हैं, यानी के सी एल ओ फोर और के एम एन ओ फोर की स्ट्रक्चर एक जैसी है। K C L O four K M N O four, बस यहाँ अंतर है धातु और अधातु का, बस ये अधातु है, ये धातु है, बाकी ये दोनों की संरचना जो है एक समान चतुष्फलकीय होती है।
लवण जल में बहुत विलेय नहीं है, यानी इसकी विलेयता जल में कम है, 6.4 ग्राम प्रति 100 ग्राम जल में। 513 केल्विन पर जब गर्म करते हैं तो ये टूट जाता है, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। किस में टूटता है? KmnO4 आपको यूँ दे सकता है, गरम 513, तो K two M N O four plus M N O two plus O two, इनमें टूट जाता है। ये याद रखनी है अपने को रिएक्शन। क्लियर। देखो नेक्स्ट है मैग्नेट तथा परमैग्नेट आयन चतुष्फलकीय होते हैं। मैग्नेट है M N O four minus two, permanganate है M N O four minus. Manganate permanganate दोनों ही चतुष्फलकीय होते हैं। क्लियर। ऑक्सीजन के पी कक्षकों और मैग्नीज के डी कक्षकों के मध्य अतिव्यापन से पाई आबंधन पाया जाता है। कौन सा आबंधन? पाई। किस किस के मध्य? ऑक्सीजन के तो पी कक्षक और मैग्नीज के डी कक्षक, क्योंकि ऑक्सीजन के पास तो होते ही पी है, मैग्नीज के पास डी ऑर्बिटल होते हैं। इनके बीच में कौन सा आबंधन पाया जाता है? पाई आबंधन। हरा मैग्नेट आयन एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण अनुचुंबकीय होता है, जबकि परमैग्नेट आयन अयुग्मित यानी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन न होने के कारण प्रतिचुंबकीय होता है। क्लियर। अब देखो ये लाइन जो देख रहे हो आप बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो लाइन क्या है? डी कक्षकों से अतिव्यापन से पाई आबंधन, हरा मैग्नेट आयन एक आयन आयन एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण अनुचुंबकीय, यानी M N O four minus अनुचुंबकीय होता है। कारण क्या है? एम एन की यहाँ ऑक्सीकरण, सॉरी यहाँ माइनस टू चार्ज है मैग्नेट आयन, यहाँ ऑक्सीकरण अवस्था निकालो तो एक्स चार ऑक्सीजन है, प्रत्येक की माइनस टू होती है, बराबर में ऊपर चार्ज लग रहा है माइनस टू, चार दूनी आठ माइनस के दो माइनस के घट जाएंगे, कितनी आ जाएगी? प्लस सिक्स, और प्लस सिक्स होगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो उस स्थिति में डी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन मौजूद रहेगा। डी के अंदर क्या रहेगा? एक इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एम एन का क्या होता है? Three d five four s two, plus six oxidation state होगी तो दो तो इसमें से चले जाएंगे, चार इसमें से, तो डी के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे? एक इलेक्ट्रॉन। और जब एक इलेक्ट्रॉन होगा डी के अंदर तो ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होगा, और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होगा तो अनुचुंबकीय प्रकृति प्रदर्शित करेगा। क्लियर।
अब परमैंगनेट आयन यानी M N O four minus, इसमें एम एन की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है, प्लस सात, तो डी के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे, जीरो, यानी three d five four s two होते हैं, सातों इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो डी के अंदर जीरो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, यानी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होगा तो ये प्रतिचुंबकीय प्रकृति का होता है, क्योंकि जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं वो अनुचुंबकीय, जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं वो प्रतिचुंबकीय प्रकृति के होते हैं। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, यहाँ वाली याद रखना इसको। क्लियर। अब देखो दोनों की स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो M N double bond O double bond O O minus O minus, ये तो है magnate ion M N O four minus two. इसको सारे सिंगल बॉन्ड दर्शा के अपन ऊपर माइनस टू चार्ज भी लगा सकते हैं। क्लियर। ये देख रहे हो आप, मैग्नेट आयन है चतुष्फलकीय हरा। पर मैग्नेट आयन में क्या होता है, M N double bond O double bond O double bond O और ये एक माइनस चार्ज, इसको कहते हैं पर मैग्नेट आयन। इसमें माइनस वन चार्ज होता है और ये चतुष्फलकीय है मैग्नेट आयन और नीलोहित होता है, नीला लोहित कलर का, ये हरा कलर का होता है। क्लियर। दोनों की स्ट्रक्चर भी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। अब देखो अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट विलयन ऑक्जेलेट को कार्बन डाइऑक्साइड में, आयरन सेकंड को लवण को आयरन थर्ड में, नाइट्राइट को नाइट्रेट में, आयोडाइड को आयोडीन में ऑक्सीकृत कर देता है। ये रहा ऑक्जेलेट, इसको सी ओ टू में बदल देता है, एफ ई प्लस टू को एफ ई प्लस थ्री में बदल देता है। क्लियर।
देखो इसको लिख सकता हूँ मैं M N O four minus, किस में बदलता है, खुद तो बदल जाता है एम एन प्लस टू में। अब इसको अम्लीय माध्यम में संतुलित करना है तो एम एन तो संतुलित है, ऑक्सीजन को संतुलित करने के लिए चार ऑक्सीजन है, चार जल के अणु जुड़ जाएंगे। हाइड्रोजनों को संतुलित करने के लिए हाइड्रोजन आठ हो गए तो आठ एच प्लस जोड़ दो। अब आवेश को संतुलित करने के लिए इलेक्ट्रॉन जोड़े जाते हैं, तो देखो इधर प्लस के सात हैं, इधर प्लस के दो हैं, तो इधर प्लस के पाँच इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो। ये तो हो गई एम एन वाली रिएक्शन। क्लियर। यानी अपचयन अर्ध अभिक्रिया, ये आधा पार्ट इधर का, ये तीर के निशान के इधर वाला। क्लियर। अब देखो ऑक्जेलेट को संतुलित करना है, ये C two O four minus two, दो कार्बन चार ऑक्सीजन और माइनस टू चार्ज, ये रहा। और बदलता किस में है ये, सी ओ टू में। तो सबसे पहले देखो कार्बन इधर दो हैं या कार्बन इधर एक है, दो से गुणा कर दो, कार्बन दो हो जाए, यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अतिरिक्त शेष परमाणुओं को सबसे पहले संतुलित करते हैं। क्लियर।
ये संतुलित होने के बाद अब देखो ऑक्सीजन दो और दो चार, इधर भी चार। अब यहाँ चार्ज देखो माइनस टू है, इधर कुछ नहीं है तो इधर दो इलेक्ट्रॉन जोड़ दो, ये आवेश बराबर हो जाएगा। अब देखो उसके अंदर पाँच इलेक्ट्रॉन थे, इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन है, यानी वो ग्रहण पाँच कर रहा है, ये त्याग रहा है दो, तो इसको पूरे को पाँच से गुणा करना पड़ेगा। इसको पाँच से गुणा करेंगे तो ये दस हो जाएगा, इसको पाँच से गुणा करेंगे तो ये भी दस हो जाएगा। देखो नीचे रिएक्शन देखो आप, ये रही C two O four minus two, ten C O two, ten electron. Clear. तो इस तरीके से शेष रिएक्शंस जो हैं वो संतुलित हो जाएंगी। ये वही मेथड है काम में लेनी है, यानी आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से संतुलित कर सकते हो या ऑक्सीकरण अंक विधि से। अब देखो परमैंगनेट के मैग्नेट, मैग्नीज डाइऑक्साइड और मैग्नीज सेकंड लवणों में अपचयन की अर्ध अभिक्रियाओं को निम्न प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। M N O four minus एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके M N O four minus two में कन्वर्ट होता है। इलेक्ट्रोड विभव के मान है point five six. M N O four minus चार एच प्लस तीन इलेक्ट्रॉन लेकर एम एन ओ टू में बदलता है तब वन पॉइंट सिक्स नाइन है। और एम एन ओ फोर आठ एच प्लस पाँच इलेक्ट्रॉन एम एन प्लस टू और चार जल के अणु, तब इलेक्ट्रोड विभव है एक पॉइंट पाँच दो वोल्ट। ये अलग अलग अपचयन अर्ध अभिक्रियाएँ जिनमें ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है। क्लियर। अब देखो ये के एम एन ओ फोर की ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अभिक्रियाएँ देखो आयोडाइड को आयोडीन में बदल देता है, तो ये किसको किस में बदलता है और खुद अम्लीय माध्यम में किस में बदलेगा, M N O four minus M N plus two में। तो अपन वही मेथड काम में लेकर के किसी भी रिएक्शन को संतुलित कर सकते हैं। देखो ये अभी अपन ने संतुलित करी थी पीछे, ये कर सकते हो। क्लियर। इसके अलावा देखो सल्फाइड को सल्फर में और सल्फ्यूरस अम्ल अथवा सल्फाइट का सल्फेट में, सल्फाइट सल्फेट में बदल जाता है M N O four minus M N plus two में। माध्यम अम्लीय है, आसानी से संतुलित कर सकते हैं। नाइट्राइट को किस में बदल देता है, नाइट्रेट में बदल देता है। क्लियर। देखो उदासीन या दुर्बल क्षारीय माध्यम में अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना है कि M N O four minus जो है किस में बदलता है, अम्लीय माध्यम में तो M N O four M N plus two में बदलता है, और यहाँ कौन से में बदलता है, एम एन ओ टू में बदलता है। आयोडाइड आयन देखो किस में बदल रहा है, आयोडेट में बदल रहा है, आई ओ थ्री माइनस में। अम्लीय माध्यम में ये आयोडीन में बदलता है। वैसे ये आपको संतुलित करने के लिए मिल सकती है, वैसे इस प्रकार की कोई रिएक्शन नहीं पूछी जाएगी। इसके अलावा देखो M N O four minus M N O two में बदल रहा है और S two O three thiosulphate किस में बदल जाता है, सल्फेट में। M N O four minus M N O two में एम एन प्लस टू। अम्लीय माध्यम के अंदर ये अलग टाइप की रिएक्शन करता है और क्षारीय माध्यम में अलग टाइप की। अम्लीय माध्यम में एम एन प्लस सेवन से आता है एम एन प्लस टू में और यहाँ एम एन प्लस सेवन से आता है प्लस फोर में, क्षारीय माध्यम। बस इतना ही ध्यान रखना, बाकी इन रिएक्शंस को रटने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर। अब देखो ये विश्लेषणात्मक रसायन में KmnO4 क्या काम में आता है? पोटेशियम संश्लेषण कार्बनिक रसायन में ऑक्सीकारक के रूप में किया जाता है। विरंजीकारक रंग उड़ाने में, ऊनी सूती सिल्क वस्त्रों तथा तेलों के विरंजीकरण में इसका उपयोग किया जाता है। इसकी ऑक्सीकरण क्षमता पर इसका विरंजन गुणधर्म निर्भर करता है। तो ये थे KmnO4 और K2Cr2O7। Clear. दोनों की स्ट्रक्चर याद रखनी है, दोनों की कुछ रिएक्शंस याद रखनी है और रिएक्शन अपने को संतुलित करना आना चाहिए, बाकी किसी रिएक्शन को रटने की आवश्यकता नहीं है। बस।